हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Rajasthan pti से संबंधित कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी grade 3rd के एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। तो क्वेश्चन नंबर 41 दिया हुआ है, पद्मावत रचना जो है किस भाषा में, ये आपको बताना है। और Rajasthan pti से रिलेटेड जितने भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, मेहनत अब करना शुरू कर दें, क्योंकि अब समय आपके पास ज्यादा नहीं बचा हुआ है, सिर्फ और सिर्फ 2 महीने का समय बचा है। जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, कंटिन्यूटी बनाए रखना चाहते हैं, डेली मॉक टेस्ट प्राप्त करना चाहते हैं, इसी नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं सेवन हंड्रेड रुपीज का nine six two one eight one nine two zero nine पर तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया। डेली जो मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है वो मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर डी ऑप्शन अवधि से रिलेट करता है, डी उत्तर राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, पद्मावत के रचयिता हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है, हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, मलिक मोहम्मद जायसी। आपके स्क्रीन पर आंसर दिया हुआ डी हो जाता है इसका सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, वंश भास्कर किसकी रचना है? जो वंश भास्कर ये किसकी रचना है? जसवंत की रचना है, पृथ्वीराज राठौड़ की रचना है, करणी दान की या फिर सूर्यमल्ल मिश्रण की रचना है। 43 को देख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राजस्थान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो बहुत ही क्वेश्चंस तैयार होंगे, लेकिन अदर स्टेट के स्टूडेंट ध्यान से देखिएगा। डी ऑप्शन सूर्यमल मिश्रण से रिलेट करता है, मिश्रा हो जाएंगे इसका राइट आंसर। यहां पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44, मंडन शिल्पी संबंधित। इसके पहले के वीडियोज अगर आपने नहीं देखे Pti से संबंधित, प्लेलिस्ट में जाइए, अगर Rajasthan pti gs से रिलेटेड वीडियोज आपको मिल जाएंगे। वहां पे एक 200 क्वेश्चंस की मैराथन भी आपकी अपडेट की गई है। कल एक मैराथन क्लास 200 क्वेश्चंस की और अपडेट कर दी जाएगी। जो क्लास संडे में आनी थी वो क्लास कल आपकी अपडेशन पे लगा दी गई, वो आपको कल मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर 44 है, मंडन शिल्पी संबंधित है उदय सिंह, अमर सिंह, महाराणा कुंभा या फिर महाराणा प्रताप। देखिएगा इस क्वेश्चन को आप किससे रिलेट करेंगे, कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होता है। 44 में महाराणा कुंभा हो जाएंगे, क्या इसके राइट आंसर? बिल्कुल सी ऑप्शन क्या होगा, सही उत्तर होगा, सी उत्तर राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, चंद्रबरदाई किसकी प्रसिद्ध रचना है? देखिएगा आंसर किस ऑप्शन से संबंधित है, चंद्रबरदाई किसकी रचना है?
बीसल देव रासो की रचना है, खुमार रासो की रचना है, पृथ्वीराज रासो की रचना है, या फिर डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। 45 में अटेम्प्ट करिएगा, चंद्रबरदाई किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो ये रचना है पृथ्वीराज रासो की। बिल्कुल आपका सही आंसर है, हिंदी में भी आप रीड किए होंगे अगर आपने एग्जाम दिया हुआ है सही से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, राजस्थान के किस शिलालेख को विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख होने का गौरव प्राप्त है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विजय स्तंभ। आप लोग बताइएगा विजय स्तंभ कहां अवस्थित है? ऑप्शन आपको दो देते हैं, एक जयपुर, दूसरा चित्तौड़गढ़। राइट आंसर आपका क्या होगा कमेंट करके बताइएगा। बी ऑप्शन है कीर्ति स्तंभ, सी ऑप्शन राज प्रशस्ति और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हो जाता है राज प्रशस्ति, सी ऑप्शन क्या होगा राइट आंसर होगा, सी उत्तर सही होगा। जब आप मेहनत करते रहेंगे तो 40% जो मार्क्स लाने वो आप प्राप्त कर सकते हैं। बस माइनस मार्किंग का ध्यान रखिएगा क्योंकि क्वेश्चंस किसी भी तरीके के पूछे जा सकते हैं, ये कोई जरूरी नहीं जो आप पढ़ रहे हैं इसी में से आए। हाँ, टॉपिक आपका यही होगा, क्वेश्चन चेंज भी हो सकता है। राज्य का सबसे प्राचीन शिलालेख जिसे माना है वह है राज प्रशस्ति है, सामोसी है, रणकपुर प्रशस्ति या फिर श्रृंगी ऋषि। 47 सामोसी हो जाएगा क्या? बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 48 निम्न में से पुरातात्विक स्रोत हनी है, मुंडोर शिलालेख, हटियाला शिलालेख, आबू का शिलालेख या फिर राजवल्लभम। बताइएगा। 48 what is the right answer for this question number 48? नहीं है कि बात की गई यहां पे, देख लीजिएगा इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 48 डी ऑप्शन से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हड़दे प्रबंधन किसकी रचना है? ये किसकी रचना है? करणीदान की रचना है, पद्मनाभ की रचना है, शिवदास या फिर केशवदास। 49 तो ये रचना आपकी पद्मनाभ की है, आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 नंबर, राजबल्लभ किसकी कृति है? तो राजबल्लभ की अगर बात की जाए तो ये किसकी कृति हो जाएगी? महाराणा कुंभा की कृति होगी, मंडन की कृति होगी, सदाशिव या फिर रछोड़ भट्ट की रचना होगी। क्वेश्चन नंबर 50 अटेम्प्ट कर दीजिएगा और इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा Rajasthan GS by Pankaj sir, आपको तुरंत वहां पे वीडियोस मिल जाएंगे, उनको आप वहां से सर्च करके देख सकते हैं, या फिर फिजिकल एजुकेशन का pankaj sir या target classes with harish sir search करिए, प्लेलिस्ट में जाइएगा, जो वीडियो आप देखना चाहते हैं वहां से उनको देख सकते हैं। बी ऑप्शन बहुत से स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किया, कुछ स्टूडेंट का गेस भी सही है, मंडन हो जाता है राइट आंसर, लेकिन एग्जाम में गेस ना लगाइएगा, माइनस मार्किंग है तो माइनस मार्किंग के अकॉर्डिंग जो आता होगा उसी को अटेम्प्ट करना है। बस ध्यान ये रखना है माइंड में 40% मार्क्स लाने अनिवार्य हैं।
संस्कृत साहित्य में से जो बेमेल है, हमीर महाकाव्य बेमेल है, राजबल्लभ अमरसार या फिर सूरज प्रकाश, इसमें से क्या होगा राइट आंसर? जो इसमें सुमेलित नहीं है यानी इनमें से मिलता जुलता नहीं है वो आपको बता देना है। तो 51 आपका सूरज प्रकाश क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन के साथ रिलेट करता है, डी उत्तर राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्न में से जो राजस्थानी भाषा साहित्य स्रोत से भिन्न है वह कौन सी? वंश भास्कर है, गुण रूपक है, कान्हड़दे है प्रबंध या फिर गोरा बादल। राजस्थानी भाषा साहित्य स्रोत से भिन्न है, ये कौन सा होगा इसमें भिन्न जो है, ये हो जाएगा आपका 52 गोरा बादल, डी ऑप्शन से रिलेटेड है, डी उत्तर क्या होता है, सही आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 53 गोरा बादल किसकी रचना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा ये किसकी रचना है। इसके पहले भी जो क्वेश्चन दिया गया वो भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये सोम सुंदर के पद्मनाभ की है, हेमरत्न की या फिर केशवदास की। 53 का राइट आंसर हो जाता है हेमरत्न। बहुत से स्टूडेंट का राइट आंसर है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट राजस्थान से बिलोंग करते हैं उनके आंसर मैक्सिमम सही आते हैं, क्योंकि आप लोग एग्जाम्स की तैयारी करते रहते हो तो आप लोग के क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जबकि अदर स्टेट से जो स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं उसमें 33% क्वेश्चन राइट होते हैं, 7% का जो डिफरेंस है इसी में आपका सिलेक्शन छिपा हुआ है। इसको कवर अप करिए, आप सिलेक्शन भी वहां पे प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 54 है, वैली कृष्ण रुक्मणी री कृति है, किसकी कृति है ये? वीर भाण की कृति है, पृथ्वीराज राठौर की कृति है, बांकी दास की कृति है या फिर सोम सुंदर की कृति है? बता दीजिए कि चौवन का आंसर क्या होता है। देखते हैं कितने लोग का आंसर राइट आता है। बहुत से स्टूडेंट टिक लगाए हैं बांकी दास, कुछ स्टूडेंट ने जो लगाया है बी ऑप्शन, उनका उत्तर सही है, बी उत्तर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 55 पोथी खाना है, जो पोथी खाना है वह क्या है बताइए? जयपुर स्थित पुस्तकालय है क्या, कोटा स्थित पुस्तकालय है, उदयपुर स्थित पुस्तकालय या फिर जयपुर स्थित चित्रकला संग्रहालय है? 55 पोथी खाना की अगर बात की जाए तो पुस्तकालय माइंड में आ रहा होगा, लेकिन यह है क्या आपका चित्रकला संग्रहालय है जयपुर स्थित, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 56 नंबर है, अशोक के अभिलेख राजस्थान में पाए जाते हैं। जो अशोक हैं इनके अभिलेख राजस्थान में कहां पाए जाते हैं? अजमेर, जयपुर, विराटनगर, मत्स्य नगर। 56 हो जाता है आपका विराटनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, मंडोर शिलालेख का काल है। जो मंडोर शिलालेख है इसका कालक्रम आपको बताना है कि 785, 661, 861 या फिर 895।
बताइएगा। 57 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुरंत आपका आंसर आना चाहिए। जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, Rajasthan pti से रिलेटेड तैयारी करना चाहते हैं, इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। पुराने स्टूडेंट्स को ऑफर जो प्रोवाइड किया जा रहा है उस ऑफर के तहत आप लोग जुड़ सकते हैं। जाकि न्यू स्टूडेंट जो भी जुड़ना चाहते हैं वो भी कॉन्टेक्ट करके जुड़ सकते हैं। डेली मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाएगा। फिजिकल एजुकेशन से संबंधित आपको 125 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड किया जाता है और साथ में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 57 आपका ए ऑप्शन होगा, 785 के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आबू शिलालेख का काल है, तो आबू शिलालेख जो है इसका काल आपको बताना है। 1277, 1285, 1274, 1295। Most important right answer 1285, 1285 हो जाता है। नेक्स्ट है राज प्रशस्ति का सही काल। आज की इस वीडियो का सेकंड एंड लास्ट क्वेश्चन, राज प्रशस्ति का सही काल आपको बता देना है। 1870 होगा, 1690 होगा, 1680 होगा या फिर 1676 होगा। 59 राज प्रशस्ति का सही काल हो जाता है। आपका आंसर 1676 डी उत्तर क्या होगा? राइट आंसर होगा डी उत्तर सही हो जाएगा। आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, प्रशस्ति क्या है देखिएगा क्वेश्चन नंबर 60, बता दीजिएगा इसका आंसर। प्रशस्ति करों की चर्चा जिसमें की गई हो, एक शासक की अन्य शासक से वार्ता, जिन शिलालेखों में किसी शासक की यशोगाथा अंकित हो, या फिर डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। बताइएगा क्वेश्चन नंबर 60 का आंसर। बहुत सही, बिल्कुल सी ऑप्शन के साथ में रिलेट करता है, सी उत्तर राइट आंसर होता। तो ये थे आज के कुछ most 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 important top 20 question Rajasthan pti gs से रिलेटेड। वीडियो पसंद आना वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। और जो भी स्टूडेंट ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसी नंबर पर आप लोग सेवन हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करके ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डेली मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है और साथ में जो भी क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, पीडीएफ भी उनकी प्रोवाइड की जाती है जो भी सीरीज कंप्लीट होती है। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, एग्जाम में सफलता अवश्य प्राप्त होगी।